क्रूसिफरस वेजिटेबल्स जो होती हैं उनको थाइरोइड के केस में अवाइड करने को बोला जाता है क्रूसिफरस वेजिटेबल्स का मतलब आपकी ब्रॉक्ली पत्तगोबी फूल्गोबी रैट कैब्च ठैबच सारी उस फैमिली के जो वेजिटेबल्स है वो सारी और soya bean, soya bean को भी, soya को भी मना किया जाता है But then, the truth is, सच्चाई ये है कि उसमें बोलते हैं कि goitrogens है उससे goiter होता है लेकिन, जी हाँ, उसमें goitrogens है लेकिन, किंतु, परंतु, सच्चाई क्या है सच्चाई ये है, कि जब अब उसे पका लेते हू उसके सारे goitrogens हो जाते है फुस, येस, नेस तो नाबूत हो जाते है खतम हो जाते है ना के बराबर हो जाते है कि आपका thyroid पे कोई फरक नहीं पड़ेगा आप उसे खा सकते हो, पका के ये सारी चीजे, cruciferous vegetables कच्चे नहीं खाने है कच्चे कहा होंगे, Chinese food में अध कच्चे होते हैं तो पका के खाओ, और सोया बीन को सही से पका के खाओ और वाकी सब खा सकते हो, कोई चिंटा नहीं करनी है आपको ये basic है ये आपको